हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। तो आज हम Namak pare बनाएंगे, तो चलिए देखते हैं कैसे बनती है। और ये रेसिपी बहुत ही इजी है और बहुत जल्दी बन जाती है और बच्चे बड़े सबको पसंद आती है। इसके लिए मैंने एक आधा किलो का पैकेट मैदा लिया है और उसे मैं एक बर्तन में अच्छे से निकाल लूँगी और इसमें मैं एक चम्मच अजवाइन और मंगरेला ऐड करूँगी और इसमें मैं नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालूँगी और इसमें मैं चार बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल डालूँगी। रिफाइंड ऑयल को थोड़ा थोड़ा डाल के अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। हम एक बार में रिफाइंड नहीं डालेंगे, हम धीरे धीरे डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हम इस मैदे को गर्म पानी से गूँथेंगे, तो उसके लिए मैंने गर्म पानी कर लिया है और गर्म पानी का टेम्परेचर मीडियम रहेगा, एकदम हाई गर्म पानी नहीं रहेगी। तो आप अब इसमें हम गर्म पानी से इसको गूँथेंगे, तो गर्म पानी हम थोड़ा-थोड़ा ही डालेंगे जिससे गूँथने में आसानी होगी और आटा हमारा गीला नहीं होगा। हमेशा पानी को थोड़ा-थोड़ा ही डाल के गूँथे और पानी थोड़ा गर्म है तो आप चम्मच की सहायता भी ले सकते हैं। हमें मैदा को सख्त गूँथना है और गर्म पानी से गूँथने से हमारा Namak pare बहुत ही क्रिस्पी बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हमें इसे अच्छे से गूँथ लेना है और हल्के हाथों से, क्योंकि गर्म पानी है तो हल्की हाथों से अच्छे से मिक्स कर ले और पानी थोड़ा-थोड़ा ही डालें जिससे पानी ज़्यादा ना हो और बाद में मैदा में बहुत पानी हो जाता है, इसीलिए देखिए हमारा मैदा गुथा गया है और ये बहुत ही सख्त है। और इसकी हम अब लोई बना लेंगे। देखिए हमारी लोई बन गई है, एकदम रोटी की साइज की लोई बनी है। अब हम इसे पतली पतली बेलेंगे, तो आप देखिए मैं किस तरह बेल रही हूँ। एकदम पतली बेलनी है, रोटी से भी पतली, क्योंकि ये तलने के बाद मोटी हो जाती है। तो इसे हम अच्छे से बेल लेंगे। हमें इसे घुमा घुमा कर अच्छे से बेलना है। अगर आप मोटी बनाना चाहते हैं तो आप मोटी भी बना सकते हैं और पतली बनाना चाहते हैं तो पतली भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पतले बना रही हूँ क्योंकि पतले छोटे बच्चे भी आसानी से खा लेते हैं। और उसे और मेरा मतलब साइड में मेरा बेटा थोड़ा सा बदमाशी कर रहा है तो उसे इग्नोर कर दीजिएगा। और देखिए मेरा अच्छे से बेला चुका है, लेकिन इसे हम और अच्छे से बेलेंगे, एकदम पतला बेलेंगे, क्योंकि इसे जब बेलने, बेल के हटाने पे ये फिर से वैसी मोटा हो जाता है। तो इसे हम अच्छे से पहले बेल लेंगे एकदम पतली सी, और जहाँ जहाँ हमें मोटा लगेगा हम वहाँ वहाँ बेलन चला लेंगे।
ये रेसिपी बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाती है और बरसात के मौसम में कुछ खाने का मन करे तो निकाल के खा लो और इसे हम एक महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। और अभी कोरोना के टाइम बाहर खा नहीं सकते तो हम घर पे ही कुछ ना कुछ बना लेना चाहिए। और देखिए हम चाकू की सहायता से इसे लंबा लंबा काट लेंगे। ये बहुत ही अच्छी बनेगी और प्लीज़ मेरे बेटे को थोड़ा इग्नोर करिएगा, मैं उसे रोक नहीं सकती, वो बार बार यहीं पास आ रहा है। तो देखिए हमें इसी से काट लेना। अब अगर आपके पास कटर है तो आप कटर से काट लें। और तेल डालने से ये क्रिस्पी होता है। और आप जमैन मंगरेला के जगह आप जीरा भूंज कर भी डाल सकते हैं। तो हमें इसी तरह काट लेना है और बीच से फिर ऐसे कर लेना है, बीच से दो भागों में डिवाइड कर लेना है। अब ये हमारा तलने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसे चाकू की सहायता से भी अच्छे से निकाल सकते हैं। तो मेरा देखिए बिल्कुल अच्छे से हो गया और इसे हमें अलग-अलग करने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप अलग हो जाती है तेल में डालने से। और देखिए मेरा तेल गरम हो चुका है, मैंने इसे चेक कर लिया है। और अब हम इसमें अपने Namak pare डालेंगे। आप ऐसी उठा के डाल सकते हैं क्योंकि ये बाद में तेल में डालने से अलग अपने आप हो जाती है। और इसे हमें मीडियम आंच पे धीरे धीरे भूंजते रहना है और इसे हमेशा चलाते रहना है। और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें, हाई ना करें। हमें इसे ज़्यादा लाल नहीं करना है, हमें इसे हल्का येलो कलर में ही निकालना है। और देखिए इस, ये थोड़ा फूल भी रहा है और ये थोड़ा सा मोटा भी हो गया। ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, बच्चों को भी बना के आप रख सकते हैं। बच्चे बाहर का सामान इससे नहीं खाएंगे, घर का ही सामान खाएंगे। और बाहर का तेल भी अच्छा नहीं रहता है और यहाँ आप अपना चॉइस से बना सकते हैं। तो देखिए हमारा Namak pare येलो कलर का हो रहा है। हमें इसे थोड़ा सा और येलो करना है और गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। तो देखिए मेरा अब ये तैयार है बिल्कुल। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो इसी तरह हम अपने सारे Namak pare को तल लेंगे। फिर मैं आपको इसके बाद दिखाऊंगी। और ये बहुत ही क्रंची बनी है और ये आपके मुंह में घुल जाएगी, इतनी क्रंची है। तो हमें इसे भी ऐसी, मतलब ये आपको एक एक करके नहीं डालना है, आप एक साथ उठा के डाल सकते हैं और ये बाद में अपने आप खुद ही अलग हो जाती है।
तो हमें इसे मीडियम फ्लेम पे भूंजना है, सॉरी तलना है। और इसको हम हल्के येलो जैसे लगे कि ये हल्का येलो होने लगा है तो आप गैस का फ्लेम एकदम लो कर दे और फिर इसे निकाल ले, क्योंकि ये ब्राउन कलर का फिर इसमें टेस्ट अच्छा नहीं आता और येलो कलर में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए मेरा अब ये येलो कलर का हो रहा है, मुझे जस्ट थोड़ा सा और येलो करना है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपने दोस्त फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। ये बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही आसानी से बन जाती है और इसमें ज़्यादा पैसे भी नहीं लगते। तो मैं अपना सारा Namak pare तल ली हूँ। तो देखिए मेरा कितना अच्छा और क्रिस्पी हुआ है और इसे आप एक महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं।
मुहे मुहारे जाके बाकी संतों वो नाम समाचार।
तो thank you for watching my video. Bye.